कि हलो है य़म टू अभी पीडिया पावरड बाई अभिमानीवाईए दोस्थो क्या स्टेट सिवल सर्वेशेश एग्जाम की प्रिप्रेशन कर रहे हैं क्या को अगर हम बात करे तो भारत के किसी भी राज्याग का कुई भीoms जो civil services के लिए प्रिपेर कर रहा है, वो किसी भी state का civil services का exam दे सकता है, यानि कि अगर आप हर्याना से बिलॉग करते हैं, तो आप अरुनाचल प्रदेश का civil services का exam भी दे सकते हैं, आप गुजरात का exam भी दे सकते हैं, आप राजस्तान का भी दे सकते हैं, आप महरास्टा का भ लिखेगा आपको बहुत कुछ यहां पर सीखने को मिलेगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बैल इकान दबाना नहीं भूलना है अब बढ़ेंगे वीडियो के और तो देखिए स्टेट सिवल सबसे की मैं बात करूँ तो भारत के किसी भी राज्जे का कोई भी एश्पिरेंट जो सिवल सब्सक्राइब करता है वो किसी अन्य राज्जे का स्टेट सेवल सबसेड का एक्जाम दे सकता है अब difference क्या रहता है क्या चैन्जिस रहते हैं तो देखिए चैन्जिस रहता है यहां पर कहáchしま क्राइफे उर्ल हैं पर स्लेक्शन्य प्रोसेस में तो निजन पेटर्ण एक्साम पेटर्ण कहीं प्रिलेम्स में अगने जाव है रहता है और fon एक जाता है आप जिस भी स्टेट प्रिया जाओंगे आपको स्टेट का लेंग्वВот और जीके उसього ज़्याइब को आती होगी तो में जो डिफ्रेंस रहता वहां प्रेस यहां पे स्टेट जीके का नमबर वन नमबर टू यहाँ पर टॉप रैंकर्स प्रड्यूस कर चुका है अभिवन यू आई एस तो अभी पीडिया आपके लिए ले के आया है एक कमबाइड एक कमबाइड स्टेट सिवल सर्विसेज एक्जाम प्रिपरेशन कोर्स विच विच विल हल्प यू टू क्रेक करेंगे इसको लेकर अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आज हम एक स्टेट की बात करेंगे यहां सकता है तो असम SvI-St Forgive करें गे जानेंगे असम ने कैसा रहता है पेटरन अगर आफ रहती करते हैं ठीक है तो आम पर लिए बहुत ही चीज चीज है कि आप नौरτα कम होका रहता है असरम जा सकते हैं या फिर अगर आप सेंट्र ओपि का का जो civil services का exam होता है वो state के public service commission के दोर organize करवाया दाता है हर state में अपना एक public service commission होता है as per the government of India Act 1935 ठीक है तो यहाँ पे असम public service commission जो है वो यहाँ पे work करता है in the field of the selection of the grade A grade B officer in the Assam state that is a public service commission तो अब Assam public service commission कब बनाय गया था that is on 1st of April 1937 that is with the provision of the government of India Act 1935 यह बनाया गया था तो असम public service commission यहाँ पर Assam civil services का recruitment करता है तो जानते हैं क्या process रहता है कितनी vacancies आती है सारा कुछ जानेगे सबसे पहले मैं बता दू कितनी vacancies यहाँ पर आती है तो देखेंगे 2017-18 में यहाँ पर 165 vacancies आई थी बहुत अच्छा officer यह सब मिला के मैं बात कर रहा हूं तो 331 vacancy अभी 2020-21 में इसको लेकर आई थी तो अभी और भी vacancies यहाँ पर आती रहेंगी तो एक बहुत ही अच्छा मोग है इस exam को crack करने का आगे बढ़ने का आगे बात करेंगे इसके बारे में तो यहाँ पर age limit क्या रहती है age limit 21 year minimum और maximum 38 year यानिक अगर आप 21 साल की उमर आपकी है कम से कम और जारस-जारा 38 38 साल के अगर हैं ठीक है 21-38 के बीच में हैं तो आप eligible हैं असम civil services का exam देने के लिए हाँ अगर आपके पास कूछ category है SCSTOBC तो वहाँ पर आपको relaxation मिल जाएगा अपनी category के accordingly आगे बात करें educational qualification की तो education qualification at least जो आपके पास होना चाहिए एक graduation का डिगरी भारत की किसी भी मानेता प्राप्ति उनिवस्टी से आपके पास graduation का डिगरी होना required है उसके बाद आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे selection process की तो selection process में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक दो पेपर होता है परिलिम्स में आपे दो पर होते हैं दो अब्यक्टिव रहेंगे एम सी क्यू वाले रहेंगे ठीक है और प्रिलिम्स के लिए होता है इसके marks final selection में इसके marks count नहीं होते तो प्रिलिम्स जो है यह आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा मेंस के लिए करेगा अब इसमें दो पेपर हैं सी सेट नहीं होता सी सेट नहीं है अप्टीट नहीं है दोनों पेपर जनल स्टडीज के हैं सबसे पहले जनल स्टडीज वन यह 200 नंबर का रहेगा 200 नंबर का पेपर रहता है ठीक है दो घंटे का समय मिलता है दो घंटे का समय मिलेगा आपको पेपर को अटेंप्ट करने के लिए दो घंटे का समय इसमें आपको जीएस पूछी जाएगी और जिसमें आपको 30-35% जो कोशन्स हैं वह असम जी कैसे आएंगे वह अस सिरफ qualifying in nature, इसमें सिरफ आपको qualify करना है, कितने percent at least ले के आने है, 33%, इसमें आप 33% ले आए, उसके बाद इसका कोई काम नहीं है, इसमें आपने 33% लिए, उसके बाद आपके इसमें जितने marks आते हैं, उसके accordingly जो cut-off बनेगी और आप mains के लिए eligible होंगे, अब mains के लिए eligible होंग clear, तो general studies का जो paper 2 है, that is only qualifying in nature, इस बात का ध्याना आपको रख लेना है, 33% आपको सिरफ लेने होते हैं, 33%, 23%, दोनों paper एक ही दिन में लगभा conduct किया जाते हैं, OMR sheet पे होगा, offline, ठीक है, तो यह चीज़े में आपको बता चुका हूँ, ठीक है, 33% आपको लेना है, paper 2 के अंदर next यहाँ पे negative marking भी होती है, negative marking कितना रहेगा, one by fourth, one by fourth, आपका negative marking रहेगा, one by fourth आपका negative marking रहता है, जो question आपने attempt नहीं किया, उसको छोड़ते हैं, अगर आपने किसी question पे 2 attempt कर दिया है, ठीक है, 2 circle को dark कर दिया है, तो आपका wrong गी attempt count होगा, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, कि wrong answer attempt नहीं करना है, negative से बचना है, जो आता है वही attempt करना paper, यह चीज़े सब को ध्यान रखना होती है, next बात करेंगे mains की, तो mains में यहाँ पर मैं अगर बात करूँ, तो 2 paper वो qualifying होते हैं, और 8 paper उसके बाद और होते हैं, 2 paper तो सरफ qualifying है, वही कौन से है, language के paper, सबसे पहल तो इन तीन language में से एक language चूज़ करनी होते हैं, जोगों कि आपका language का paper होता है, Assamese, Bengali और Bodo, ठीक है, Assamese, Bengali और Bodo, इन तीनों में से एक language का paper आपको देना है, ठीक है, बहुत सारे Bengali के बच्चे जो है, वो Assamese का exam का exam देते हैं, तो Bengali भी यहाँ पे है, Assamese भी यहाँ और Bodo, एक community है, तो इन तीनों में कोई आपको एक paper देना है, language का, ठीक है, qualifying in nature, qualifying in nature, उसके बाद मैं बात करूँ, अगर जो candidate है, वो डीमा हसा हो, कर्भी एंगलॉंग, वेस्ट कर्भी एंगलॉंग, इन डिस्टिक से बिलॉंग करते हैं, ठीक है, जिनों ने यह जो तीन subject ह है, इन तीनों में से कोई, अपने स्कूल में, ठीक है, अपने स्कूल में अगर नहीं पड़ा हुआ, तो उनको यह paper नहीं देना है, उनके लिए exception है, उनके लिए exception है, language के paper की, ऐसे people जिनों ने, जो कि डीमा हसा हो, कर्भी एंगलॉंग या वेस्ट कर्भी से बिलॉंग करत का, यह दोनों paper जो है, यह qualifying है, यह सरफ qualifying in nature है, ठीक है, यह सरफ qualifying nature है, इनका जो role है, वो आपकी merit में count नहीं लिए आता, आपको इन दोनों paper में कम से कम बस 25% नम लेकिया आने, 25%, इतने में, बहुत है, ठीक है, 25-30 ले लो, उसके बाद आपको ज़्यादा इसकी requirement नहीं means के अंदरी, means के अंदरी, यह merit में आपके count करवाते हैं, यह merit में, आठो के आठो paper, 200-200 नमबर के हैं, आठो के आठो paper, 200-200 नमबर के हैं, हर paper का duration 3 घंटे का, हर paper का duration 3 घंटे का, ठीक है, सबसे पहले essay का paper होता है, paper 1 essay का है, उसके बाद 5 paper GS के है, general studies 1, general studies 2, general studies 3, general studies 4, general studies 5, उ दो पेपर आपके हैं, optional के, ठीक है, तो आठो के, आठो पेपर 250 मार्क्स के हैं, यानि की 2000 मार्क्स, 2000 मार्क्स का आपका क्या है, मेंस का एक्जाम, 2000 मार्क्स का आपका मेंस का एक्जाम, हर पेपर के लिए आपको तीन घंटे दिये जाएंगे, पांच पेपर, जी इसके हैं, एक ऐसे एक और दो optional के, दो optional के, आपको optional इन में से choose कर लेना है, आपके अपस optional का एक list है, जिसमें से आपको optional choose कर लेना है, clear, this is the list of optional, आपको इन optional में से optional choose कर लेना है, कोई भी optional आप choose कर सकते हैं, जिसके उपर आपको लिखना होगा, next, यहाँ पर हम देखे, clear, यह सब के सब पेपर तीन तीन घंटे के हैं और सब पेपर में यहां पे आपको एक optional choose कर लेना है जो कि आपको अगे लेके जाएगा उसके बाद mains की performance के बहाफ पे mains की आपकी performance के बहाफ पे you have to be selected for the interview or the personality test which is of 275 marks जो की 275 marks का है और total आपका जो selection होगा वो 2275 marks में से होता है ठीक है दो सब्सक्राइब का में से 275 का आपका इंटर्व्यू है और आपके टोटल marks है जिसमें से आपका final selection होता है final selection होता है तो make sure आपको अच्छा से अच्छा score करना में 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 और इंटर्व्यू के अंदर इंटर्व्यू के अंदर तभी आप सेलेक्ट हो पाएंगे असम civil services के अंदर असम civil services के अंदर if you have any kind of doubt regarding the exam pattern you can write in the comment section now move to the course तो अभी मन्यू आई है अभी मन्यू आई है जैसे कि मैंने पहले आपको बताया आपके लिए ले क्या आया है एक combined state civil services exam preparation course which will help you to crack the state PCS of any state the state civil services exam of the any state because abhi manyu has selected abhi manyu के बहुत सारे बच्चे आसे जो है more than 1500 students जो है वो यहाँ पे select हो चुके हैं और लड़ी पिछले बाइस सालों के अंदर-अंदर in the civil services और in the state civil services यहाँ पे और लड़ी work कर रहे हैं तो चलिए अब आप भी अभी manyu की stopper league को join कर सकते हैं by the course by this course इस course का जो duration है वो छे महीने करेगा छे महीने में आपको complete syllabus करा दिया जाएगा चाहे वो general studies का हो चाहे प्रिलिम्स का हो चाहे मेंस का हो ठीक है along with the sea set along with the sea set आपको cover करा दिया जाएगा छे महीने के अंदर अंदर पूरा का पूरा syllabus and the best thing of this course is that कि आप पहले teacher को जानिये पहचानिये फिर आप आप से पढ़ाई करेंगे and वो कैसे there is a 20 days free trial 20 days free trial ऐसा आपको कहा मिलेगा 20 दिन का free trial तो अभी मन्यू आईएस आपको दे रहा है 20 days का free trial 20 दिन classes लगाईए उसके बाद select कीजिए कि क्या आप इस course को join करना चाहते हैं तो 6 महीने का ये course है जो कि आपको exam को करने के लिए बहुत अच्छे level पर help करेगा join our demo module course for the modern history modern history के लिए आप हमारा demo module course join कर सकते हैं जो की free of course है जिसका link नीचे आपको description box में मिल जाएगा description box में आपको link मिल जाएगा जाएगा जाएए खुद को register कीजिए courses को check out कीजिए visit कीजिए and किसी तरह का भी problem आता है को doubt आता है तो you can write in the comment section comment section में किसी भी तरह का problem दीचे आप हमें email या call भी कर सकते है WhatsApp भी कर सकते है कोई problem नीए ठीक है आपको हर तरह से आपकी help की जाएगी तो join our demo module course of the modern history today and join the topper leaks of abhiman new IAS क्योंकि आप भी आने वाले टाइम में civil servant बन सकते है civil servant बन सकते है तो join the course today आज ही course को join कीजिए link नीचे description में आपको मिल जाएगा free of cost and अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो करवे दोग का झाएम हो के जाएम में आपने a टूगा bringete एंपका के शोरी अरम में करवे के लाएपके तकीता है थोरी it प्याक्रव distillने प् MON bater कूब्लापके के अभी एंभी भी आने intact झाल झाल